सभी दर्शकों को Angrej Singh इलाही की तरफ से प्यार भरी सत श्री अकाल, नमस्कार। काफ़ी दिनों से साथियों एक विषय चल रहा है कि लोग सुपरस्टिशन में बहुत और इल्यूजन में बहुत फंसे हुए हैं। मानसिक तल पर उनके मन में कई तरह के भ्रम बने हुए हैं, कई तरह के भय बने हुए हैं। और हम इस चैनल के ज़रिए आपके भय और भ्रम को दूर करने के लिए DilbagSingh और आप ही का सहयोगी Angrej Singh इलाही लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि कैसे आपका ये भय और भ्रम दूर किया जाए। आज के जो हमारे विचार हैं वो काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार पर हैं कि बहुत सारे लोग काम को, काम जैसे कि हम समझते हैं सेक्स, काम एक बुरी चीज़ है और क्रोध एक बुरी चीज़ है, लोभ बुरी चीज़ है, मोह बुरी चीज़ है और अहंकार एक बुरी चीज़ है। और बाकायदा धार्मिक स्थानों पर, धार्मिक ग्रंथों में इसका जिक्र भी किया गया है कि ये पांचों चीज़ें एक विकार हैं और विकार उनको कहा जाता है कि जो गं-, गंदे हों, घटिया हों, बुरे हों। लेकिन मैं आपके साथ इस बारे में विचार करना चाहता हूं कि जैसे काम, हम उसे सेक्स कहते हैं, ये पूरा संसार जो है वो काम पर आधारित है। और जो कहते हैं काम एक गंदी चीज़ है, जो गंदा इसको कह रहा है वो भी काम के जरिए पैदा हुआ है। और इतने साधु, महात्मा, महापुरुष, राजनेता, बहुत सारे वैज्ञानिक, डॉक्टर जो भी हैं वो एक सेक्स से पैदा हुए हैं, स्त्री और पुरुष के मेल से पैदा हुए हैं। एक मैं आपको बात बता दूं, काम बिना न गृहस्थ है। अगर पुरुष नपुंसक है, स्त्री में किसी प्रकार की सेक्स की प्रॉब्लम है तो उनकी शादी नहीं की जाती, इसलिए कि ये सेक्स के काबिल नहीं है दोनों, ना स्त्री सेक्स के काबिल है ना पुरुष सेक्स के काबिल है, इसलिए उनकी शादी नहीं होती। अगर सेक्स नहीं तो ये दुनिया नहीं, ये संसार नहीं, ये मनुष्यता नहीं, ये सेक्स गंदा नहीं। और बहुत सारे लोगों के मन में ये भ्रम रहता है कि अगर हम सेक्स करते हैं और सेक्स करने के बाद हम अगर मंदिर में चले जाते हैं, मस्जिद में चले जाते हैं, किसी धार्मिक और स्थान पर चले जाते हैं तो हमें इसका पाप लगेगा और पाप के कारण भगवान हमें ये सज़ा देगा, ये देवता हमें ये सज़ा देगा। लेकिन आपको मैं कहना चाहता हूँ, जो मंदिर के बीच पुजारी रहता है, जो पुजारी मंदिर के बीच रहता है, उसकी पत्नी वहाँ पर रहती है, उसके बच्चे वहाँ पर रहते हैं, तो आप सोच सकते हैं वहाँ पर वो सेक्स नहीं करता।
या और धार्मिक स्थान पर जो उसका जो भी वहाँ का पृष्ठ होता है, वहाँ पर पुजारी होता है, किसी भी धर्म का हो, तो आ, वो वहाँ पर रहते हैं, ये सब कुछ होता है। लेकिन भगवान जो प्रकृति है, देखिए जब ये साइंस के अनुसार, विज्ञान के अनुसार और बहुत सारे ग्रंथों के अनुसार जब सृष्टि बनी तो सृष्टि बनने के उपरांत कहते हैं कि एक बहुत सारा बहुत बड़ा धमाका हुआ और उस धमाके में बहुत सारे ऐसे ग्रहों की उत्पत्ति हुई और उन ग्रहों में एक पृथ्वी भी ऐसा ही ग्रह था और उस पृथ्वी पर पानी और मिट्टी में दोनों में नमी पैदा हुई और नमी से एक जाला पैदा हुआ। काई, हम उसको हिंदी में काई भी कहते हैं, पंजाबी में जाला भी कह देते हैं। और उसमें एक छोटे छोटे अंडे, एक जीव पैदा हुए और जीवों ने फिर बड़ा रूप धारण, कुछ पशु पशु बन गए, कुछ पक्षी बन गए, कुछ कुछ जो वृक्ष बन गए, मनुष्य बन गए। लेकिन उनकी पैदावार अपने अपने तरीके से थी। लेकिन जो जीव थे उनका प्रजनन अंग जो थे वो नर और मादा में दोनों में डिवाइड थे। नर मादा के जरिए वो पैदा होते थे। और सेक्स हमारे दिमाग में ऐसा कि बुरी चीज़ है और विज्ञान और डॉक्टर भी कहते हैं कि सेक्स करने से ऐसा कुछ नहीं होता। आप ये देख लेना, जब तक आप में सेक्स की ताकत है तो आप चिर यौवन रहते हो। जब आप में वो शक्ति कम हो जाती है सेक्स की, तो आप बुढ़ेपे की तरफ, आप रोगियों की तरफ, आप ऐसे कमजोरियों की तरफ बढ़ने लग जाते हैं। अगर सेक्स इतना गंदा है, अगर बुरा हो, तो जितने भी भगवान आपने इष्ट बनाए हुए हैं, सभी की पत्नियां थी, सभी कपल थे, सभी जोड़े में थे। और जैसे भी आप कर लो, आप भगवान को भी कहते हो तो आ, आ, जो परमात्मा है और प्रकृति है, ये भी तो नर मादा की आ, जैसे ही हैं। तो ऐसा ही है कि काम कोई काम को लेकर हमारे अंदर एक भय पैदा है, एक डर है। और बहुत सारों ने तो आ, काम को एक पाप कह दिया। अगर पाप होता तो सभी गुरुओं ने, देवताओं ने, साधु संतों महापुरुषों ने शादी क्यों की? इसलिए मैं आपको कहना चाहता हूँ, आप सेक्स ऐसी कोई चीज़ नहीं, आप कंट्रोल में रहिए। लेकिन ऐसा नहीं कि आ, उसको हम जितनी हमारी कैपेसिटी है, कंपै कैपेसिटी से ज़्यादा हम कुछ भी, हमारी आंखें हैं, हमारा एक अंग है, अगर कैपेसिटी से ज़्यादा हम फ़ोन को देखते हैं, टीवी को देखते हैं या किसी और वस्तु को देखते हैं, तो हमारी आंखें जो है उनकी रोशनी कम होने लग जाती है। हमारे कान हैं, उनकी एक सुनने की कैपेसिटी है। कान हमारे शरीर का एक अंग है, आंखें भी अंग हैं, और कान जो है उनकी एक कैपेसिटी है। अगर कैपेसिटी से ज़्यादा आप सुनोगे आप बहरे हो जाओगे, हमारे जो बाजू हैं, हमारे शरीर का अंग है, इनकी भी कैपेसिटी है, भार उठाने की कैपेसिटी है। अगर आप हद से ज़्यादा भार उठाओगे, आपकी बाजुओं को, बाजुओं की हड्डियों को, इनकी नसों का चटकना, इनका नुकसान होगा। तो ऐसे ही हमारे जो सेक्स के प्रति जो गुप्त अंग है, हमारे सीक्रेट पार्ट है, ऐसे ही आँखों की तरह है, कानों की तरह है, हमारे शरीर के किसी भी अंग की तरह उसको अगर हम ज़्यादा यूज करते हैं, उसको हद से ज़्यादा लेकर जाते हैं, तो आ, वो भी हम एक नुकसान की तरफ जाते हैं, एक बीमारी की तरफ जाते हैं। तो अपनी हद में, अपनी सीमा में रहकर इसका कोई गुनाह नहीं है, पाप नहीं है। और क्योंकि ना ही धर्म में और ना ही समाज में और ना ही विज्ञान में, सो इससे डरने की ज़रूरत नहीं है। सो धन्यवाद, थैंक यू.